इस कहानी का नाम है मचली की दुखबरे कहानी किया दोबरे कि दो कि दो कि दो कर दो कर दो कर दो हलो टोड़ी आओ खेले चलो चल कर डुपकी लगाते हैं बहुत मज़ा आएगा नहीं मैं नहीं आओंगी चलो ना टोड़ी वहाँ पर एक साप है मैं नहीं जानता था तुम इतने दरपोख हो क्या तुम हमारे जैसे बहादूर बच्चे नहीं हो क्यों? बिल्कुल क्या कहा तुमने? तुम बहादूर नहीं हो तुम दरपोख हो मैं देखूंगी जब तुम पे कोई खत्रा आएगा और अब वो दिन ज्यादा दूर नहीं क्यों क्या तुम दो प्यूजर नहीं हो कि अच्छा अच्छा दिन है यह तालाब जैसे हमारा स्वागत कर रहा है अरे भई ताला भी नहीं उन मच्छियों को देखो जैसे कांटे में फसने को खुद बखित तयार हो कमाल की मच्छिय है एक भी जाल में नहीं फसती फसेगी बिल्कुल फसेगी लगता है कोई फसी है सच क्या कह रहे हो मेरे ख्याल से हमें एक बड़ा जाल लेना पड़ेगा क्या तुम्हारे पास होगा एक बड़ा जाल नहीं मेरे पास तो नहीं है कहां से लाओं तुम बिल्कुल मत घबराओं मेरे पास है जिसे मैं मच्छर दाने की तरह इस्तेमाल करता हूँ जो मुझे मच्छरों से बचाती है तुम ज्यादा हरे क्यो लग रहे हो इतनी बेवकूप मत बनो तुम अपना दिमाग इस्तिमाल क्यों नहीं करती और ये क्यों नहीं सुच्ती कि क्या होने वाला है इसमें हसने वाली कौन सी बात है तो क्या होगा अरे पर उनसे क्या डरना वो इंसानी तो है ये मज़ाब की बात नहीं है तुम दोनों एक दिन उनके जाल में फस जाओगे तो क्या हुआ अगर वो आ गए तो हम डरबोग नहीं है हम उनका सामना कर लेंगे समझ गए तुम तुमें शर्म आने चाहिए अगर मेरी दादी होती तो तुम से ज्यादा भादर होती चलो मेरे भाईयों हम सब इस तलाब को छोड़ देते हैं क्योंकि हम यहाँ पर बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है हम जैसे बहादूर मचलियों को कोई डर नहीं है तुम्हें याद है हमारे पूर्वजोंने कैसी लड़ाईयां लड़ी थी हमें उन पर नाज है यहाँ तो मचलिया दिखाई नहीं दे रही है शायद उधर हो सकती है कर दो मुझे बहुत डर लग रहा है डरो मत, मैं हूँ न अब हम क्या करेंगे हम लोग कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे लगता है बहुत सारी फस गई है चलो ये जाल खीचो अब तुम्हें किस बात का इंतिजार है आज मेरी बीबी की तवियर ठीक नहीं है जल्दी घड़ जाना पड़ेगा नहीं तो वो नराज हो जाएगी आज का दिन तो हमारे लिए बहुत अच्छा रहा ये लोग क्या कर रहे हैं? हमें बसाने की कोशिश इन्हें अभी बहुत कुछ सिखने की जरूरत है बिल्कुल ये दो पैरवाले आसानी से नहीं पसा सकते हमें आज तो पैसो की खनक सुनाई देगी हमें अभी से सुनाई दे रही है ये जाल बहुत भारी था ना वाकई मेरी तो हड्डिया हिल गई इस जाल को हम अभी तोड़ देंगे कमजोर मचलिया बिल्कुल मेरी तरह जाल तोड़ने की कुशिश कर रही है कमाल है ये मचलियां हम कैसे लेके जाएंगे इन्हें कंधों पर उठा लें क्या दिमाग लगाया है मैं तो ऐसा ही हूँ ऐसा लगता है तुम स्कूल जा रहे हो तुमें क्या मैं स्कूली बच्चा लगता हूँ कि आराम करते हैं हां ठीका है है यह बहुत बुरा हुआ देखो हमारे प्यारे दोस्तों के साथ क्या हुआ है हमारे सारे दोस्त आज हमसे भीचण गए हैं हमें उनकी याद आएगी बहुत याद आएगी कितने मजबूर हैं हम हमारे प्यारे दोस्त विचारे मर गए ऐसा क्यों हुआ ऐसा नहीं होना चाहिए था हमारे साथ हम कर भी क्या सकते हैं वो शक्तिशाली थे